टी शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल शिव भक्ती मार्ग में कैसे हैं आप सब यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में ओम नमस्षिवाय लिखना बिल्कुल न भूले आप सभी के मेरे पास बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी कि दिदी प्रदोश्रत की भी पूजा हम कैसे करते हैं, घर पे कैसे कर सकते हैं तो प्लीज उसके लिए एक वीडियो बनाएं तो मैंने बिल्कुल कोशिश करिए कि मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर रहा हूँ जिसमें आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएं कि हमें घर में कैसे पूजा करनी है, तो सबसे पहले मैं आपको बता दू, जैसे हम शाम के समय में जब पूजा करते हैं, जो हमें घर पे करना है, वो भी हमें प्रदोशकाल में ही करनी होती है, और यदि आपको प्रदोशक कboys काल और इसी प्रदोशकाल में आपको भोले नात और माता-पारवति का पूझन करना होता है आप चाहें तो शुन कर सकते हैं और यदि आप चाहें थो अपने घर में भी पूझा कर सकते हैं कोई विधान नहीं है कि आपको मंदिर ही जाना यदि आप असमर्थ है मंदिर जाने में तो आप अपने घर में भी इस पूजन को कर सकते हैं मैं आपके साथ पूरी विधी शेयर कर रही हूं कि हमें क्या-क्या समगरी चाहिए हमें पूजा कैसे करनी है और उसके बाद हम एक छोटा सा हवन भी कैसे करेंगे सबसे पहले हम एक लकड़ी का पटिया लेंगे उसको सच करके गंगा जल छिड़कने के बाद उस पे लाल रंका वस्त्र बिच्छा दीजिए या आप लाल रंका नहीं तो आप सफेद रंका भी बिच्छा सकते हैं इसके बाद जो हमने थाली में जो समगरी ली है उसमें मैंने यहाँ पर बोले नात को चड़ाने के लिए खीर का प्रशाद लिया है पंचामरत है हमारे पास जल है अबीर गुलाल है सब तरह के पुष पे हमारे पास बेल पत्र है जो भी आपके घर में देखिए समगरी हो ऐसा जरूरी नहीं है कि हमारे पास समगरी नहीं है और हम पूजन करने चल दिये देखिए कुछ चीजे ऐसी होती है जो हमारे घर में इजी ली एविलेबल होती है परन्तु अगर आपको कुछ चीज नहीं मिल रही है तो बहुत बड़ी बात नहीं है कि हमें वही चीजे चाहिए जो हमें नहीं मिल पारी है देखिए कि अहान कर रही हूं और भगवान का अहान करने के बार हमें हमने पर इस्थापित किया है गर जी का मने आवान किया है क्योंकि सब्सेपर्ली गरषी को बुलाया जाता है अब थोड़े से मैं अक्षत और फूल आ आ छानदी की छोटी सी मूरती है मैं असके लिए एक चोकी मतलब उनको एक आसन देने के लिए मैंने पुष्प और चामल रखे हैं और एक प्लेट में जहां पे हम शिवलिंग रखेंगे उसमें मैंने चामल और थोड़े से फूल रखें उन्हें स्थान देने के लिए अब हम गणेश जी को पहले जल से स्नान करा लेंगे और शिवजी अगर आपने नहीं देखा हूं तो मैंने वीडियो डाली हुई है चैनल पर मैं भूले नात को भी पंचाम्रत से स्नान करा दूंगी और स्नान कराने के बाद हमें से भूले नात और गणेश जी का वापन से अभिशेक करना है यानि के पंचाम्रत में जो भी समगरी हमें चड़ाई है उसे हमें जल द्वारा साफ जरूर करना चाहिए अच्छे से भूले नात और गणेश जी को मैं स्नान करा रही हूं देखिए फूल भी आप ले सकते हो अब आपके पास अशोक के पत्ने हैं या आम के पत्ने हैं उनसे भी स्नान करा सकते हो परन्तु पूश पैसी चीज जो आराम से हमें मिल जाती है तो मैं यहां पे फूल की सहायता से ही भगवान को स्नान करा रही हूं अच्छे से आप इसनान करा लीजिए अभिशेक कर प्रजवलित करेंगे कि किसी भी पूजा में सबसे पहले दीप को प्रजवलित किया जाता है दीप प्रजवलित किया जाता है प्रजवलित करने के बाद ही पूजा प्रारंब की जाती है क्योंकि दीपक साक्षी होता है आपके पूजन का अब मैं दीपक का भी पूजन कर दूंगी हल्दी कंकू रोली लगा कर इसके बाद थोड़े से पुश्प से भगवान का पूजन करेंगे थोड़े से जल से आपके मन में पशुपति व्रतमे दीपाक वध में क्यो जलाते हैं क्योंकि वया के मन्युकाममना के दीपक होती ही आप में अने ऊहां पर आप में पूजन कर्हें गणेश जी को हम पीला सिंदूर की जिस से अउरेश कä ao अर्पित कर देने हैं इस के बाद में थोड़ा सा के बाद हम पुष्प परपित करेंगे भगवान को सफेद रंग के पुष्प आपके पास जो भी पुष्प हो आप भगवान को चढ़ा सकते हैं पर पुष्प चढ़ाते समय ध्यान रखें डंडी का जो मुख है वो नीचे की तरफ होना चाहिए डंडी का मुख कभी भगव पार्वति शिव जी यानि शिव परिवार के उपर ताके इनका इनका भी सनान हो जाए इसके बाद माता पारवति को हहं लाल रंग का George म इंप कोलोसे idea हैं तो मैं बता रही थी है, यदि आपके पास सिंदूर नहीं है, तो एक अश्टगंद होता है, अश्टगंद से आप किसी भी देवी देवता का पूजन कर सकते हो, ये सभी को अर्पित किया जाता है, तो अश्टगंद एक ऐसी चीज है, जो सभी देवताओं को चड़ाई जा स क्योंकि कई रहा हमें नहीं पता होता हमें किस भागवान को क्या अर्पित करना है, और जो लाल गलावा होता है, यदि आपके पास कोई वस्त्र नहीं है भावन को अर्पित करने अर्पित किया है क्योंकि ये माता पार्वती को अर्पित किया जाता है कुछ लोग इसे गनेश जी और शिव जी को भी अर्पित करते हैं तो मैं सिर्फ माता पार्वती को ही अर्पित कर रही हूं अब मैं शिवलिंग की चंदन से पूजन कर रही हूं चंदन के बाद में यहा बटाइब यह एक चड़ाए जाते हैं तो इसका थोड़़ा सा विशेश द्यान रखिएगा शिर्फ आप अब फे बेलपक्ट्ट चड़ा रही हूं तो, आप चंदन भी हो तो, आप चंदन भी लगा सकते हो आपके पास अश्ट गंदे आप लगा सकते हो देखिा भाग्मा सिरफ भक्ति भाव देखते हैं आपके पास जो चीजें हो परंतु किसी गलत चीजों का प्रियोग ना करें क्योंकि शिवजी की पूजा में शंक का प्रियोग नहीं किया जाता है और एक चीज का विशेज ध्यान रखें जब आप शिवलिंग के उपर बेल पत्र को अरपित क आप अपर भाग होता है उसे कभी भी खाली नहीं रखना चाहिए उस पर अश्टगंद डाल दीजीए उस पर चावल अक्षद जो दकना चाहिए वो रख सकते हैं थोड़ा से यह पर लाइटिंग अफ़ेक्ट अच्छा नहीं आ रहा है तो अब मैं हापर जो हमारे फूल ह बहुत जादा प्रिय होते हैं क्योंकि बोले नात को हर वह चीज चढ़ाई जाती है जो अन्य देवी देवताओं को नहीं चड़ती बुले नात को यहाँ पे धतूरा अर्पित कर रही हूँ यदि आपके पास है तो बहुत अच्छी बात है और अकोई फूल नहीं है तो आप धतूरे के फूल भी बолे नात effect कर सकते हैं मिश्री और झमारी पूछप पूछप पूजन के लिए इने हम पूजन में ही इस्तेमाल करेंगे इसके बाद में भगवान पर थोड़ी सी यहां पर भस्म मेरे पास है जो आप को देख सकते हूँ यहां पर चोटे पकेट में तो भांग वगएरा मैं अक्सर रखती हूँ बो पेसे बने साफे नात को आपको अभुलाल में भोले नात को चड़ा सकते हैं यहां पर मेरे साथ पूजन कर जाए उर्पित कर रहे हूं यह सम्हारी हें और यदि आपके पास कुछ नहीं है तो आप केवल अश्ट गंद से भी पूजन कर सकते हो कोई मनाई नहीं है अश्टगंद सभी भगवानों को चड़ता है ये बाद मीठे सवरूप थोड़ी सी शक्कर हमने भगवान को अरपित कर दी अब हमने दीपक तो पहले प्रजवलित कर लिया था अब हम धूप यहां पे प्रजवलित कर रहे हैं क्योंकि ये मैं बाद में ही कभी भी उसे जमीन पर नहीं रखना है किसी थाली में ही आप उसे रखें कभी भी डायरेक्ट पर नहीं रखा जाता है इसके बाद में अगरबथी को प्रजवलित कर रही हूं अब कुछ लोगों का प्रेशन आ रहा होगा कि दीदी आपने दीपक से ही अगरबत्ती को जला दिया है तो देखिए दीपक से दीपक कभी नहीं जला जाता अगरबत्ती ये धूबत्ती को जला सकते हो दीपक से दीपक को कभी भी हम नहीं जलाते हैं तो आप अगर बत्ती या दूबदीब है आपके पास तो आप उसको जला सकते हो और देखिए कई बर क्या होता है हमें बहुत जल्दी गर्दी हो रही होती है तो हमारे पास इतना समय होता ही नहीं है कि हम एक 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 चीज पर थोड़ा से विश्यरी ध्यान दे पाएं यदि गल्ती से आपसे कोई गल्ती हो जाती है तो भगवान भी उसे शमा कर देते हैं तो अब मैं यहाप मौस्मी जो मेरे पास फल था वो मैंने अर्पित कर दिया भगवान को आपके पास जो भी मौस्मी फल हो उसे भगवान को जरूर अर्पित करें फल के बाद मैंने प्रसाद बहुत जादा पसंद होता है प्रसाद रखने के बाद धूपदीप करने के बाद जब हम आरती करते हैं उसके पहले यदि आप चाहें तो क्योंकि क्या होता है हमें प्रदोश कर रहे हैं तो हर प्रदोश की अलग-अलग कथा होती है जैसे सोम प्रदोश भूम प्र कर ली है और एक चीज का विशेज ध्यान रखिएगा यह तो मैं क्योंकि आरती का लास्ट क्लिप है यह मेरे पास जब आपकी आरती हो जाए जब आप कर पूर गौरम कर रहे हो उसी समय आपको कर पूर को प्रजवलित करना चाहिए उतनी देर के लिए जितनी देर आपका कप पूर जलाया था अब मैं आप एक थाली में स्वास्तिक बना रही हूं क्योंकि हम एक छोटा सा हवन भी करने वाले हैं घर पे बहुत छोटा सा हवन आराम से कर सकते हो क्योंकि हवन घर की हर नेगेटिव एनरजी को दूर कर देता है और हवन के लिए जो भी आप जो भी बर पूजन अवश्य आपको करना है आप हवन कुंड का पूजन रोली कंकु अक्षत से करिए उससे जलका आचमन करने के बाद ही आपको अपना हवन शुरू गरना है अब यहां पर मैंने कंडे ली है थोड़ी सी जो मैंने आपको बताया था आम की जो मेरे पास लकड़ी है उ आपको जितना 108 अहुती देना है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम आपको कुछ नहीं आता तो श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या ओन शिवाय मूल मंत्र का जब करते हुए पूरे पदिवार से आप अहुती जरूर दिलवाएं यह एक चोटा सा हवन जो हम करते हैं यह हमारे घ जब आपका हवन जरूर बहुत अच्छे से हो जाएगा धुआ भी नहीं यह जाएगा और करन तो इसके करन अच्छे से हवन नहीं गर पाते हैं जो प्रसाद की खीर है हमने हवन कर लिया है करने के बाद आचमन जल से जरूर कर लीजिए जब अपका हवन खत्म होजाता है जब आप फवन कर चुकें, उसके बाद अगनी देवता से शमयाचना भी मांगें, भगवान से भी हमें शमयाचना मांगनी होती है, जो हमें भकति हीन, क्रिया हीन, जो भीना भाव के हमने पूजन करा है, परन्तु पूजन सच्चे मन से किया है, हम बच्चे हैं नादान हैं हम नहीं जानते कैसे पूजन किया जाता है कैसे आवान किया जाता है कैसे भगवान को प्रसन्न किया जाता है तो हे भोले ना मेरे इस पूजन को सुईकार करें सच्चे मन से मत्था देख लीजिए यहां पर आपके प्रदोश की पूजन जो है वो पूजन कैसे करेंगे तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्स्राइब करना बिल्कूल ना भूलें बेल बटन दबाके शिव भक्तिमार परिवार का हिस्सा जरूर बनिए ताकि मैं जो भी नए वीडियो आपके लिए लेकर हूं वह आपको आशानी से म मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए श्री शिवाय नवस्तों में जै मातारानी दोश्ते हैं